नमस्कार, नॉकिंग न्यूज़ डॉट कॉम में आपका स्वागत है। मैं हूं गिरिजेश वशिष्ठ। बैंक के लॉकर से एक एक करके कई ग्राहकों का सामान गायब हो गया। कानपुर में ये घटना हुई। जब जब लोग गए वहाँ लॉकर्स को चेक करने के लिए तो पता चला किसी का 20 लाख, किसी का 30 लाख रुपया लॉकर से गायब है। कानपुर की घटना है, फील खाना इलाके की। और उस घटना के बाद में वहाँ का एक कर्मचारी गायब है और कर्मचारी के गायब होने के बाद वहाँ पर लोगों की समस्या ये है और हमारे आपके सबके मन में सवाल ये है कि अगर लॉकर से हमारा और आपका पैसा गायब हो जाए तो कैसे मिलेगा, कौन देगा? इस सवाल का जवाब गूढ़ और गंभीर है। ये एक राष्ट्रीय विषय भी है। गंभीर मामला सिर्फ ये नहीं है कि आपको मुआवजा मिलेगा कि नहीं मिलेगा, ये तो आपको पता चलेगा ही। आपको ये जानने को भी मिलेगा कि हमारी जो सरकार है, हमारी जो स्टेट है, जिसके ऊपर हम ज़रूरत से ज़्यादा भरोसा करते हैं, वो सरकार, वो सत्ता संस्थान, सरकार की जब मैं बात करता हूँ, वो स्टेट कोई भी सरकार में हो, वो हमेशा शुभचिंतक जनता की नहीं होती है। जब इस कहानी में आप जाएंगे तो बहुत कुछ ऐसी बातें पता चलेंगी जिसमें सरकार ने हमको लूटने की कोशिश की और संविधान ने हमारी रक्षा की। कहीं मत जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं भी लौट के आता हूँ, फिर बातचीत शुरू करते हैं। अगर आप हमारी मेहनत को नवाजना चाहते हैं, हमारे चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं, तो हमारा यूपीआई आईडी डिस्क्रिप्शन में है, उसके ज़रिए आप भुगतान कर सकते हैं। स्क्रीन पर एक दो जगह पे आपको बारकोड मिलेगा, आप उसे भी स्कैन कर सकते हैं। मैं अभी हाजिर हुआ। जब बैंक में आप लॉकर लेते हैं, एक तो आपको बहुत प्रतीक्षा करनी पड़ती है, काफ़ी इंतज़ार करना पड़ता है और लाइन लगाने के बाद में काफ़ी दिन सिर मारने के बाद में आपको एक लॉकर बैंक से मिलता है, करीब करीब एहसान की तरह। क्योंकि जब आप लॉकर लेते हैं, आपको जो बैंक का कर्मचारी होता है, मैनेजर होता है, वो आपको तरह तरह से समझाता है, देखिए लॉकर जो है मुश्किल है, मिल नहीं पाएगा, आप पुराने ग्राहक हैं तो हम आपको लॉकर दे देते हैं, अदरवाइज़ ये मुश्किल काम है। ये तमाम बातें वो आपको बोलता है। उसके बाद में वो आदमी आपको बोलता है कि ठीक है, लॉकर आ गया है, ले लीजिए। आप झपट के लॉकर ले लेते हैं। आपको ये लगता है कि मेरा जो सामान है, मेरी जो संपत्ति है, मेरी जो संपदा है और मेरी जो महंगी चीज़ें हैं जिन्हें मैंने बहुत मुश्किल से जीवन भर कमाई करके इकट्ठा किया है या ख़रीदा है, वो बैंक में रहेंगी तो सुरक्षित रहेंगी। और इसी भरोसे के रहते आप एक लॉकर बैंक में किराए पे ले लेते हैं और वो किराया अलग-अलग लॉकर के साइज़ के हिसाब से जो भी हो वो होता है। 2017 में ये मामला सामने आया। हमारी सरकार ने, हमारे सरकारी बैंकों ने और इस देश के रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने, जिसको हम सबसे बड़ा शुभचिंतक समझते हैं, हमारे जो सारे के सारे सरकारी मामलों को रेगुलेट करता है, जो उस आरबीआई ने 2017 में एक ऑर्डर निकाला और उस ऑर्डर में जो कहा गया था उससे आपके कान सन्न रह जाएंगे। और इस ऑर्डर में ये कहा गया था कि आपने अगर बैंक के लॉकर में सामान रखा है तो अब भारत के राष्ट्रीयकृत बैंक और आरबीआई इसके लिए ज़िम्मेदार नहीं होंगे। नौ बैंक भारत के नेशनलाइज बैंक भी इसमें शामिल थे, यानी कि आपने अगर अपना पैसा इस बैंक में रखा है तो वो चोरी हो जाता है तो जिम्मेदारी बैंक के नहीं होगी। पैसे बैंक के पास रखे हुए हैं और आप ये समझ के रख रहे हैं वहाँ सुरक्षित रहेंगे। इस पे आरबीआई ने एक लॉजिक दिया था। आरबीआई ने कहा कि जो पैसा आप बैंक में जमा करते हैं वो एक तरह से वैसा ही है जैसे कि आप एक मकान किराए पे ले रहे हैं तो वो आपका किराए का मकान है, मकान आप किराए पर लेते हैं, उसके अंदर क्या चोरी होती है क्या होती है इसकी बैंक की कोई जिम्मेदारी नहीं है। ये भारत सरकार के बैंक, हमारे देश के बैंक, हम समझते हैं सरकार हमारी शुभचिंतक है और सरकारी कर्मचारियों को हम कुछ भी समझते हो, लेकिन ये फैसला कर्मचारियों का नहीं है, ये सरकार का है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का फैसला है। और इसके खिलाफ इस देश के नागरिक बाकायदा कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया में गए कि भाई आपकी मोनोपोली है, इसका मतलब ये थोड़ी है कि आप कुछ भी करोगे। आप सोचिए कि बैंक में आप भरोसे में पैसा रखें और वो कहें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं। उसके बाद कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया में गए तो कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया ने कहा कि भैया ये इसी साल में अगस्त तक उनका फैसला भी आ गया और वो कहने लगा जिस पे हम भरोसा करते हैं, ये भी एक और संस्था है, कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया कहने लगा कि देखो भाई ऐसा है, आप जो भी पैसा यहाँ जमा करते हो या निकालते हो बैंक से, ये उनकी नियमित प्रैक्टिस है, रेगुलर प्रैक्टिस है, इसलिए हम इसमें दखल नहीं दे सकते। अब आप सोचिए, देश में अंधकार है, कोई कानून नहीं है। आप समझते हैं आपके घर में कम से कम कोई सामान रहेगा तो आपकी कस्टडी में तो रहेगा, रात को खटका हुआ तो आप जाग तो जाएंगे। वहाँ बैंक में आपने सुरक्षित समझकर लॉकर में जो सामान रखा हुआ है उस सामान को रखने का आप हज़ारों रुपए किराया देते हैं। कोई बैंक दस हज़ार लेता है, कोई बीस हज़ार लेता है, कोई पच्चीस हज़ार रुपया लेता है, कोई पंद्रह सौ रुपया लेता है। और जब उसमें आप सामान रखते हैं और पता चलता है कि आपके सामान की उनकी तो कोई जिम्मेदारी नहीं है। उसके बाद लगातार मामले आ रहे हैं, कभी किसी का लॉकर खुल गया, कभी किसी बैंक में लॉकर से सामान गायब हो गया, कहीं कुछ हो गया। इस सब के बाद में जब कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया से भी मामला बाहर हो गया तो बैंक ने कहा ठीक है भाई हम एक काम कर देते हैं। बार बार जब लोग करने लगे तो एक व्यवस्था थी कि भाई इंश्योरेंस है, अब इंश्योरेंस कंपनी में क्लेम करेगा बैंक, सामान आपका है, आप किराएदार हैं, लेकिन क्लेम बैंक करेगा, बैंक ने इंश्योरेंस कराया हुआ है। फिर आप सारा सामान जो आपने लॉकर में रखा था उसकी रसीद पेश करिए। रसीद देने के बाद में ज़रूरी नहीं है कि वो पैसा इंश्योरेंस कंपनी आपको दे दे, क्योंकि इंश्योरेंस कंपनी में पार्टी आप नहीं है तो ना तो आप जिद कर सकते, ना आप बहस कर सकते, ना मामले को ऊपर ले जा सकते।
मामला ऊपर अगर लेके जाना है तो कौन लेके जाएगा? बैंक जाएगा, तो बैंक को क्या पड़ी है। इस तरह से हमारी जीवन की कमाई अंधेरे में रही और हमारी कमाई पे हर तरफ से कब्जा रहा। ये है व्यवस्था जो हमारा देश, हमारी सरकार जिसको हमारी रक्षा करनी चाहिए वो ये कर रही थी। लेकिन 2021 में इस देश के संविधान ने क्या किया ये समझिए। दोबारा से मामला कहीं से सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये संविधान के हिसाब से तो गलत है और हम कस्टोडियन हैं कॉन्स्टिट्यूशन के, तो इसलिए ये तो नहीं चलेगा कि आप कह दो कि साहब किराए का मकान था, हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं है, चोरी होता है तो हो जाए। तो उसने कहा कि आरबीआई तुमको एक कानून बनाना है, तुम कानून बना के दोगे कि अगर आदमी का सामान लॉकर से गायब होता है तो क्या होगा। देखिए अब कानपुर में जो सामान चोरी हुआ है उनको क्या मिलने वाला है, ये इसकी जानकारी मैं आपको दे रहा हूँ। तो आरबीआई से कहा गया कि आप किसी भी हालत में कानून बना के और आइए और ये फिक्स करिए कि बैंक की लाइबिलिटी क्या है। बैंक की लाइबिलिटी है लेकिन कितनी होगी इसका फार्मूला बना के लाइए। आरबीआई दाएं बाएं ये सब करने के बाद में आरबीआई ने एक फार्मूला बनाया और उस फार्मूले को लेकर वो दोबारा से सुप्रीम कोर्ट के पास गए और फार्मूले को फिर पब्लिक किया गया और लागू किया गया। और वो फार्मूला जो लागू किया गया है वो फार्मूला ये है कि अगर आपने अपने बैंक में जो भी पैसा रखा हुआ है, जो भी किराया आप दे रहे हैं, उसका 100 गुना ही आपका सुरक्षित है। मान लीजिए आप अपने लॉकर का किराया अगर 2000 रुपये दे रहे हैं तो 2 लाख रुपए तक के सामान की ही गारंटी बैंक लेगा। उससे ज़्यादा का सामान अगर आपने लॉकर में रखा तो आपको ठन ठन गोपाल मिलेगा। इन 2 लाख रुपए की भी संपत्ति के आपको सबूत बैंक को देने पड़ेंगे। ये बात तो सही है, आप कह दो मेरे लॉकर में ये रखा था वो रखा था तो कोई कैसे मान लेगा। आपको ये बताना पड़ेगा कि हाँ भाई था, हमने सामान रखा था और ये सामान हमने फला जगह से ख़रीदा था, इस सामान के हम मालिक हैं। वहाँ तक एक लॉजिकल बात लगती है। लेकिन आप सोचिए कि इस देश की समाज, इस देश की सर, सरकार के बीच में जो एक अंतर है, राजा राजा होता है, चाहे वो किसी भी प्रकार का राजा हो, लोकतांत्रिक हो, तानाशाही हो या कोई भी हो, और प्रजा प्रजा होती है। लेकिन लोकतंत्र में संविधान होता है, कानून होता है जो प्रजा के अधिकारों की रक्षा करता है और उसी अधिकारों की रक्षा करने की जो व्यवस्था है उसके तहत ही सुप्रीम कोर्ट से आज लॉकर वालों को न्याय मिला। तो कानपुर में जिनका सामान चोरी हुआ है, तो जो कानपुर में सामान चोरी हुआ है उसमें अगर वो लॉकर का किराया दो हज़ार रुपये देते हैं तो उनको दो लाख रुपए तक का कंपनसेशन मिल पाएगा। जो बीस लाख रुपए का सामान उन्होंने उस लॉकर में रखा था वो सुरक्षित नहीं रहा, उनको अठारह लाख गया। अब उस चोर को पकड़ लें, बरामद हो जाए, वापस मिल जाए, वो एक अलग व्यवस्था है, वो अलग स्थिति है। लेकिन बैंक की लायबिलिटी दो हज़ार रुपये का अगर लॉकर का किराया आप देते हैं तो दो लाख रुपए की है, बीस हज़ार का अगर आप लॉकर का किराया देते हैं तो बीस लाख रुपए की है। ये स्थिति है और इसके तहत आप मान के चलिए कि कानपुर का फिर वो लॉकर के साइज़ के हिसाब से भी किराया अलग-अलग होते हैं, वरना मैं आपको पूरी लिस्ट बता देता। तो इस दशा में आपको ये समझ लेना चाहिए कि लॉकर में आपकी जो संपत्ति है, जो प्रॉपर्टी आपने लॉकर में रखी हुई है, वो लॉकर में कितनी सेफ है और उसको लेकर आपको कितना निश्चिंत रहना चाहिए। स्टेट बैंक का ज़्यादातर लॉकर जो टूटा है उसका नॉर्मल साइज़ का जो छोटा लॉकर होता है उसका, उसका जो है किराया दो हज़ार के आसपास ही सालाना होता है, तो इनको दो लाख रुपए ही मिल पाएंगे जिनके बीस लाख रुपए चोरी हुए हैं, तीस लाख रुपए चोरी हुए हैं। लेकिन फिर भी ये स्थिति है। लेकिन मैं मुझसे अगर आप पूछेंगे तो इस सुप्रीम कोर्ट के कहने के बावजूद आरबीआई ने जो कानून बनाया है उस कानून में भी उन्होंने बैंकों को पूरी तरह से बचा लिया है। अगर आपके पास में लॉकर में सामान रखा हुआ है तो लॉकर के सामान में लॉकर की जिम्मेदारी, सुरक्षा की जिम्मेदारी उन्हीं की है, क्योंकि इसके अलावा किसी और का ये काम नहीं है। देश के नागरिकों को ठगा जा रहा है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएँ, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नमस्कार, जय हिंद।